दोस्तों आज से ना दो से तीन दिन पहले मैंने आप सभी को एक यहाँ पे वीडियो दिया था। उस वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था कि आप यहाँ पे अपने Kotak 811 अकाउंट को Kotak 811 Super account में यहाँ पे कन्वर्ट करवा लीजिए, क्योंकि ना वहाँ पे Kotak 811 Super के साथ आपको काफी बढ़िया बेनिफिट देखने को मिलता है। यहाँ पे लोग क्रेडिट कार्ड पे पाँच परसेंट का कैशबैक देते हैं, जो कि मुश्किल से लोगों को क्रेडिट कार्ड मिल पाता है। लेकिन Kotak 811 Super में अपग्रेड करने के बाद ना आपको डेबिट कार्ड पे ही पाँच परसेंट का कैशबैक दिया जा रहा था। और यहाँ पे पाँच परसेंट का जो कैशबैक है ये केवल ऑनलाइन स्पेंड पे ही नहीं, कोई यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आप पर्टिकुलर इस वेबसाइट पे ट्रांजैक्शन करिए तभी आपको कैशबैक मिलेगा। आप यहाँ पे किसी भी वेबसाइट पे ट्रांजैक्शन करिए आपको पाँच परसेंट का कैशबैक दिया जाएगा। और साथ ही में अगर आप पेट्रोल भी इस कार्ड को यूज करके डलवाते हैं ना तब भी आपको पाँच परसेंट का कैशबैक दिया जाएगा हर महीने, जिसकी एक लिमिट है हर महीने पाँच सौ की। यहाँ पे ना काफी सारे लोग बोल रहे थे कि भाई हम कंफ्यूज है, कहाँ हम इस कार्ड को यूज करें तो हमें यहाँ पे कैशबैक देखने को मिलेगा, कहाँ पे हम इसे यूज करेंगे तो हमें कैशबैक देखने को नहीं मिलेगा। तो ना आज की इस वीडियो में ना मैं आप सभी का पूरा ये जो Confusion है इसे क्लियर कर देने वाला हूँ। आपको पहले से ही पता लग जाएगा कि आपको इस वाले ट्रांजेक्शन के बदले कैशबैक दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। और ये चीज ना मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जाए, वहां पे आप देखिए आपको ना टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। Telegram Channel आप लोग जरूर से ज्वाइन कर लीजिए। और साथ में जो आपको अभी स्क्रीन पे दिख रहा है यहाँ से क्लिक करके, मतलब कि बेसिकली डिस्क्रिप्शन में जाइए और ये जो लिंक है इस पे क्लिक करके आप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो चीज मैं आपको अभी वीडियो में बता रहा हूँ ना ये सेम चीज मैं आपको चार से पांच घंटे पहले ही Telegram Channel पे बता चुका हूँ। तो जो भी लेटेस्ट अपडेट आने वाला होगा ना मैं कोशिश करूंगा आपके साथ टेलीग्राम पे जल्द से जल्द शेयर कर दूं। सो गाइस बिना आपका समय गवाए चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे ना मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि कोटक की तरफ से क्या कहा गया है। कोटक की तरफ से कहा गया है कि आप किसी भी पीओएस मशीन पे अगर ट्रांजैक्शन करते हैं या फिर किसी भी वेबसाइट पे ट्रांजैक्शन करते हैं तभी हम आपको यहाँ पे आपका कैशबैक देंगे। वहां पे उन्होंने मेंशन कर रखा है आप किसी भी टाइप का अगर वॉलेट लोड करते हैं तो हम आपको यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई भी कैशबैक नहीं देंगे। लेकिन ना मैं आप सभी के साथ शेयर कर देता हूं कि आपको किन किन ट्रांजैक्शन पे कैशबैक मिलने वाला है। आप सभी जो कंफ्यूज थे कि आप मतलब कि काफी ज्यादा हाइप हो गए एकदम से ही लोगों में, क्योंकि यहाँ पे पहले तो एचडीएफसी का जो एक मिलेनिया डेबिट कार्ड आता था उसको काफी सारे लोग यहाँ पे लेते थे क्योंकि उससे बढ़िया कैशबैक देखने को मिलता था। लेकिन अभी ना कोटक का तीन से चार दिन में कुछ ज्यादा ही हाइप हो गया और काफी सारे लोग इसको लेने के लिए परेशान हो गए हैं। तो देखो इसमें ना सबसे पहले आप एक कॉल रिकॉर्डिंग को सुनो।
यस हेलो सर, आवाज़ आ रही है मेरी?
जी बताइए।
यस, जैसे कि मैंने कंफर्म किया सर, अगर आपको पी वो जो पी ओ एस मशीन है ना उस पर अगर आप स्वाइप करते हो ना सर, तो पीसीटी ट्रांजैक्शन करके दिखता है, ठीक है, हमारे ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में।
हम्म। हम्म।
अगर पीसीटी ट्रांजैक्शन आ गया ना तो मतलब आपको कैशबैक मिलेगा ही मिलेगा।
पीछे का ट्रांजेक्शन आ गया मतलब?
पीसीडी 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 ट्रांजैक्शन हाँ पीसीडी ट्रांजैक्शन करके लिख के आप जैसे ही स्वाइप करोगे पैसा कटेगा ना तो हम एंट्री आपको दिखाएंगे ना उसमें पीसीडी ट्रांजैक्शन अगर मेंशन रहेगा ना तो मतलब आपको कैशबैक आएगा।
अच्छा, पीसी। आपने जो अभी कॉल रिकॉर्डिंग सुना ना, ये कॉल रिकॉर्डिंग मेरे और कोटक कस्टमर सपोर्ट के बीच में था। तो उन्होंने क्या बताया, यहाँ पे आप कोई भी ट्रांजैक्शन करते हो, सपोज अभी मैं गया, मैंने कहीं पे किसी वेबसाइट पे शॉपिंग किया या फिर एक्स वाई जेड किसी भी प्लेटफॉर्म पे मैंने रिचार्ज किया, बिल पेमेंट किया, क्रेडिट कार्ड बिल पेमेंट किया, इवन की एड मनी किया, उसमें से जो भी मेरा पैसा कटेगा ना, अगर मैं Kotak 811 ऐप में जाके देखूं, अगर उसका ट्रांजेक्शन का शुरुआत पीसीडी, जैसे कि अभी आप सभी स्क्रीन पे देख सकते हो, अगर उसके ट्रांजैक्शन का शुरुआत पीसीडी से होता है तो आप बेसिकली यहाँ पे एलिजिबल हो अपने कैशबैक के लिए। यहाँ पे मैंने इस चीज को ना काफी जगह ट्राई किया, अमेजोन पे बैलेंस हो गया, मतलब अमेजोन का जो वॉलेट होता है, मैंने अमेजोन वॉलेट में भी पैसा ऐड किया। आप स्क्रीनशॉट देख लो, पीसीडी से इसका ट्रांजैक्शन शुरू हो रहा है। साथ ही में यहाँ पे एसबीआई का यूनिपे एक पोर्टल है जहां से आप अपने क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट कर सकते हो, यहाँ पे रिचार्ज कर सकते हो, इलेक्ट्रिसिटी का बिल पेमेंट कर सकते हो। वहां पे भी मैंने इसको यूज किया तो उसका ट्रांजेक्शन भी यहाँ पे पीसीडी से शुरू हो रहा है। उसके साथ ही मैंने यहाँ पे मोबीक्विक का जो वॉलेट आता है उसमें भी पैसा ऐड किया, वहां पे भी पीसीडी से ही इसका शुरुआत हुआ है। और उसी के साथ साथ यहाँ पे एंड में बताऊं, यहाँ पे मैंने एयरटेल जो thanks app आता है उसके थ्रू मैंने अपने दूसरे एक क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट किया, उसका ट्रांजैक्शन भी यहाँ पे पीसीडी से ही शुरू हो रहा है। तो दोस्तों ये है बेसिकली अभी के चार चीजें जो मैंने यूज किया। यहाँ पे मैंने देखा कि इन जगह पे मैं ट्रांजैक्शन करता हूँ तो मुझे कैशबैक मिलेगा या नहीं मिलेगा। और हाँ, एक और बोनस चीज मैं आप सभी को साथ शेयर कर देता हूँ। अगर आपके पास ना सपोज जैसे कि मेरे पास एक अकाउंट है जिसमें मुझे ये वाला सुपर में अपग्रेड हो गया है, अब इस डेबिट कार्ड को यूज करके अगर मैं अपने फैमिली में मेरे ब्रदर, सिस्टर, मदर, फादर या फिर मेरे फ्रेंड्स हो गए, किसी के पास भी कोटक का 811 अकाउंट है ना, तो 811 अकाउंट में जाके अगर मैं वहां पे ना ऐड मनी करता हूँ इस डेबिट कार्ड को यूज करके, तो उसका ट्रांजेक्शन भी आप देख सकते हो यहाँ पे पीसीडी से ही शुरू हुआ है। तो यहाँ पे जो भी आपका कंफ्यूजन है ना वो तो क्लियर हो गया कि आपको कहाँ कहाँ मिलने वाला है, और बाकी ऑनलाइन और ऑफलाइन आप कहीं भी स्पेंड करो आपको मिलने ही वाला है कैशबैक। अब जैसे अमेजोन पे बैलेंस, अमेजोन का जो वॉलेट हो गया, या फिर यहाँ पे देखा जाए मोबीक्विक का जो वॉलेट हो गया, या फिर कोटक का जो हो गया, अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानना है ना तो आप प्लीज मुझे कमेंट में बताइए। मैं कोशिश करूंगा आप सभी के लिए पर्टिकुलर एक एक वीडियो बना दूं जिसमें मैं आप सभी को particular Amazon, Airtel, SBI Unipay, Kotak या फिर और भी कुछ नया मुझे पता चलता है ना उसके बारे में भी मैं आप सभी के साथ वीडियो बना के शेयर कर दूंगा। और हाँ, अगर आप चाहते हैं ना कि इन सभी चीज़ों की जानकारी आपको सबसे पहले मिल पाए तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे Telegram Channel का लिंक दिया गया है, आप प्लीज उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वो चैनल मैंने अभी अभी बनाया है, उस पर दो ही लोग हैं, दो लोग में भी एक मैं ही हूँ। तो मैं चाहूंगा कि आप वहां पर जाए, उसको ज्वाइन करें। और I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया ना तो इस वीडियो को अपनी तरफ से एक लाइक कर दे। इस वीडियो का जो लाइक है ना वो 20 लाइक्स का रखते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, क्योंकि आप लोग काफी दिनों से रिक्वेस्ट कर रहे थे और ये वीडियो स्पेशली आपके रिक्वेस्ट पे ही मैं बना रहा हूँ। तो इस वीडियो को अपनी तरफ से एक लाइक कर दे और हाँ, आप ना मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिलहाल की वीडियो में इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।